नमस्कार भविश्यवानी में आपका स्वागत है रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके राशी का भविश्यवाने के लिए आज आश्युन कश्रपक्ष की दश्मीतिति और शनिवार का दिन है दश्मीतिति आज पूरा दिन पूरी रात पार करके कल सुबह चार बच कर पंदा मिनिट तक रहेगी आज के दिन दश्मीतिति वालों का शाद किया जाएगा आज सुबह सूरोदे से शाम चार बच कर पच कि चर्चा करेंगे साथ ही आज अगर आपका बड़े है तो क्या करें और अगर आज आपकी मारी जनवर्सरी है तो क्या खास करें क्या है आपका आज का लगी कलर और क्या है आपका आज का लगी नमबर आज अगर बिजने शुरू करना है तो कितने बज़े शुरू करें नाम का भविश्य और कब निकलेगी कुरोना की वैक्सीन आज कौन सी दिशा होगी शुब और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है और यह सब जागने के लिए रोज की तरह आज भी हमें पढ़ना होगा एक कदम आगे दोस्तों आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम ह अच्छा होगा आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की यही जैद योग की तो बता दू कि आज ये योग नहीं बन रहा है आज ये योग 13 सितंबर की सूरुदे से दो पहर एक बच कर तेंटीस मिनित तक रहेगा औ यानि के सारे काम बनाने वाले योग की तो आज ये योग नहीं बन रहा है अज ये योग 13 सितंबर की शाम 4 बच कर 34 मिनित से पूरी राख पार करके 14 सितंबर की दो पहर बाद 3 बच कर 52 मिनित तक रहेगा इस क्रम में आइए चर्चा करते हैं आज के शुब महूत यानि के कि अगर आप किसी को प्रपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज को अच्छा महूत नहीं है अब ये महूत 17 अक्टूबर की सुबह 6 बच कर 24 मिनित से दो पहर पहले 11 बच कर 14 मिनित तक रहेगा आज नया बिजनिस शुरू करने के लिए को अच्छा महूत नहीं है अब य अच्छा महूर्ट नहीं है अब ये महूर्ट 17 गुवर की सुभा 6 वच कर 24 मिनिट से 8 वच कर 47 मिनिट तक और दो पहर पहले 11 बच कर 5 मिनिट से 11 वच कर 14 मिनिट तक रहेगा किसी industrial institution में लेंदेन करने के लिए आज कोई अच्छा महूरत नहीं है अब यह महूरत 17 अक्टूबर की सुभा 6 बच कर 24 मिनिट से 8 बच कर 47 मिनिट तक और दोबहर पहले 11 बच कर 5 मिनिट से शाम 4 बच कर 19 मिनिट तक रहेगा आज सेजरीन operation कराने के लिए कोई अच्छा महूरत नहीं है अब यह महूरत 16 अक्टूबर की रात 1 बच कर 1 मिनिट से 1 बच कर 25 मिनिट तक और रात 1 बच कर 54 मिनिट से अगली सुभा 6 बच कर 24 मिनिट तक रहेगा जॉब जॉइन करने के लिए आज कोई अच्छा महूरत नहीं है अब यह महूरत 18 से तंबर की दो बहर 12 बच कर 14 मिनिट से शाम 4 बच कर 46 मिनिट तक और शाम 6 बच कर 13 मिनिट से रात 11 बच कर 9 मिनिट तक रहेगा मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज कोई अच्छा महूरत नहीं है अब यह महूरत 18 बच कर 14 मिनिट से एक बच कर 25 मिनिट तक और रात एक बच कर 54 मिनिट से अगली सुभा 6 बच कर 24 मिनिट तक रहेगा और अब बात आती है अशुव समय की आकाश में कभी कभी ग्रहों की मिली जुली इलेक्ट्रो मागरेटी फील्ड कुछ च्छाओं के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुव करांति सामें से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इससे चारों तरफ नेगेटिवटी फैल जाती है इस समय में कोई विशुव कारे करने से सफ़ता नहीं मिलती आज दो पार एक बच कर तेरह मिनट पर अशुव समय रहेगा वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन करक, तुला, मकर और मीन राशियां विशे शुव से प्रभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के बारा मिनट पहले और बारा मिनट बात तक कोई भी शुव कारे नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात और बता दूँ कि काम शुरू करते वक्त तक राहुकाल का ध्यान रखना बेहत जरूरी है रहुकाल के दोरान कोई काम शूरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं आज दिल्ली में रहुकाल होगा सुबह 9 बजकर 11 मेंट से 10 बजकर 24 मिनिट तक मुंबई 9 बजकर 30 मिनिट से 12 बजकर 2 मिनिट तक चड़ीगा नौबचकर बारा मेट से दोपार पहले दस बचकर पैतालीस मिनिट तक लखनवू सुबह आठ सतावन से सुबह दस बचकर उनतीस मिनिट तक भोपाल नौबचकर ग्यारा मेट से दस बचकर चवालीस मिनिट तक कोलकाता आठ बचकर 27 मिनट से 10 बचे तक अहमताबाद सुबह 9 बचकर 30 मिनट से दोपार पहले 11 बचकर 3 मिनट तक और चेन्नाई में रहुकाल होगा आज सुबह 9 बचकर 1 मिनट से 10 बचकर 30 मिनट तक ये था कुछ शेहरों का रहुकाल और अब आज की यात्रा की शुब दिशा क्या है तो आज वो दिशा है पस्चिम और उत्तर पस्चिम आज घर से निकल कर पस्चिम या उत्तर पस्चिम दिशा में जाईए अगर आपको किसी और दिशा में यात्रा करनी हो तो घर के अंदर ही पश्चिम या उत्तर पश्चिम दिशा की और साथ कदम चली क्लॉक क्वाइस घूम कर अपने काम से चले जाएए सारे दिन आपको शुभ यात्रा के शुभ पन नाम मिलते ही रहेंगे यानि कि आपके तमाम काम बिना किसी बितने बादा के पूरे होते रहेंगे और आई ये शुरू करते हैं सिल्सला राशिफल का सबसे पहले बात रोज चितरे आज भी मेशराशी की मेशराशी वालों आज आपको तरक्की के कुछ नए साधन मिल सकते हैं आपको बड़े बुजर्गों का आशेरवात पराप्त होगा आज आपका मूड काफी अच्छा रहेगा बिजनस में सब कुछ सामाने रूप से बना रहेगा दामपत्य संबंदों में ताज़गी भरने के लिए आज का दिन पढ़िया है आप कुछ नए विचारों के साथ अपना कोई खास काम शुरू कर सकते हैं आज का दिन आपके लिए फाइदे मंद रहेगा आपके आप मिश्वास में भी बड़ोतरी होगी नए शुरू किये हुए कामों में सफलता मिलेगी आज के लिए आपका लकी कलर है वाइलेट और लकी नमबर है दो प्रेश राशेवालों आज आपका दिन उत्तम रहेगा आपको बिजनस के छेतर में कुछ लोगों से मदद मिलेगी आप अपने दमपत्र जीवन को आपसी समझ से और भी बेहतर बनाएंगी आज समाजी जीवन भी हर तरह से बेहतर बना रहेगा कारेक शेतर में आपको काम के लिए वावाही मिलेगी आपसे किस्थित में प्रगत्य होगी आज खुद को सही साबित करने में सफल रहेंगे किसी काम को पूरा करने के लिए आपको कोई नया आइडिया सुझेगा स्टूडिन्स को आगे बढ़ने के अच्छे आउसर प्राप्त होंगे आज समाज में आपका मान समान बढ़ेगा आज के लिए आपका लकी कलर है वाईट और लकी नमबर है एक मिठुन राशिवालों आज आपका दिन पहले के बेच्छा अच्छा रहेगा कुछ अच्छे लोगों से आपकी मुलाकात दिन को और बहतर बना सकती है जीवन में तरक्की के नए रास्ते भी खुलेंगे आफिस में आपके काम की तरीफ हो सकती है अपने कुछ खास काम ने प्टाने के लिए आपको अपने रूटीन में बदलाब करना पड़ सकता है आपका स्वास्ते अच्छा रहेगा जीवन साथी के साथ अच्छा समय बिताएंगे साथी कहीं घूमने जाने के प्लानिंग भी कर सकते है अगर किसी तरह का निवेश करने के सोच रहे है तो पहले आपको सब कुछ अच्छी तरह से चिक कर लेना चाहिए आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रे और लखी नमबर है सिक्स करकर आश्यवालों आज जीवन साथी के साथ आपको बाचीत में थोड़ी नर्मी बर रखनी चाहिए धैरे रखने पर आपके रिष्टे मधूर होंगे नेमित योग करने से आपका स्वास्ते बहतर बना रहेगा आज कुछ कामों में आपको अधिक समय लग सकता है आपको टेंशन लेने से बचना चाहिए आज किसी के राये आपके लिए कारगर साबित हो सकती है दूसरों के सामने अपनी बात रखने की पूरी कोशिश करेंगे आमदनी बढ़ाने के लिए कोई नया प्लान आपके दिमाग में आ सकता है कुल मिलाकर आज आपका दिन बहतर होगा आज के लिए आपका लखी कलर है बलैक और लखी नमबर है तीन सिंग राशिवालों आज आपका दिन सामाने रहेगा नौकरी पेशा लोगों को नया प्रोजेक्ट मिल सकता है आगे चल कर ये प्रोजेक्ट आपको फाइदा दिलाएगा इस राशिके विद्याथियों के लिए आज का दिन ठीक ठाक रहने वाला है महनत के बल पर आपको अपने करियर में सफलता हासिल होगी आफिस में एक साथ कई तरह के काम हाथ में लेने से आपको तनाव महसूस हो सकता है कुछ कामों में ओर कांफिटेंस के कारन आपको नुपसान भी हो सकता है इसलिए आज अपने आप पर थोड़ा काबू बनाया रखें आज के लिए आपका लखी कलर है स्काई बलू और लखी नमबर है पाँच कन्या राश्यवालों आज आपका दिन शांदार रहेगा बच्पन के किसी दोस्त का आज फोन आ सकता है बात के दोरान कुछ पुरानी यादे ताजा होंगी आप के अधूरे काम पूरे हो जाएंगे बिजनस में नए एग्रिमेंट हो सकते हैं संपत्य बढ़ाने की कोई योचना सफल हो सकती है आज आपकी कुछ महत्वपूर्ण लोगों से मुलाकात होगी आपके कारोबार में बहुत्तरी होगी इस्टूडेंस के लिए आज का दिन फेवरिबल रहेगा आप किसी नए कोस को जॉइन कर सकते हैं आपको माता-पिता का पूरा-पूरा सायोग पराप्थ होगा साथी धन में भी बहुत्तरी होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नमबर है एक तोला राशी वालों आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा आप सामाजिक कारियों में हिस्सा ले सकते हैं आफिस में आपको कोई नया काम मिल सकता है जिसमें आप अपनी महनत से सफल भी हो सकते हैं परिवार से जुड़ाई किसी काम के लिए थोड़ी भागदोर हो सकती है स्वास्ते में थोड़ा उतार चड़ाव भी बना रहेगा कोट संबंदी किसी काम के लिए आपको अपने सीनियर्स की मदर लेनी पर सकती है आप किसी दोस्त के घर जा सकते हैं धन संपत्य के मामलों में आपको सतर करेना चाहिए माता का स्वास्ते बेहतर होगा आज के लिए आपका लखी कलर है पीच और लखी नमबर है चार वरिष्चिक राशी वालों आज आपका दिन पहले के बेक्षा बेहतर रहेगा थोड़ी सी मेहनत से ही आपको बड़ा मुनाफ़ा मिल सकता है आप जीवन साथी के साथी घर पर डिनर करने का प्लान बना सकते हैं इससे आप दोनों के बीच नजदी क्या बढ़ेंगी बच्चे दोस्तों के साथ खेलने में ज़्यादा समय बिता सकते हैं साथी शिच्छा के खेतर में भी सफलता हासिन होगी नौकरी पेशा लोगों को करियर से जुड़ा को सुनहरा मौका मिलेगा आपके कामकाज में बदलाव होने के जोग बन रहेंगे आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नमबर है सेवन ठनूरा शिवालों आज आपका दिन पढ़िया रहेगा परिवारवालों के साथ धार्मे के स्थल पर दर्शन के लिए जाएंगे आपके मित्रों के संख्या में बढ़ोतरी हो सकती है आठिक रूप से आपको लाव की प्राप्ति होगी आपके काम में नए अपना आएगा अपनों से नज़्दी किया बढ़ाने का अवसर मिलेगा आपको कोई शुब सूचना प्राप्त होगी आपको अपनी मेहनत का पूरा फल मिलेगा आपके कामकाज की च्छमता बढ़ेगी जिसके जिससे कारे च्छेतर में आपका प्रभाव बढ़ने के योग है लव मेट्स एक दूसरे के साथ खुशी के फल बेचीत करेंगे बेरोजगारों को रोजगार के अवसर प्राप्त होंगे आज के लिए आपका लखी कलर है सी ग्रीन और लखी नमबर है एक मकर राशिवालों आज आपका दिन सामाने रहेगा बिजनस में रुका हुआ पैसा आपको मिल सकता है आपको किसी विशेश काम में दूसरों की मदद मिल सकती है साथी परिवार के लोग आपके हर फैसले के साथ होंगे जीवन साथी के साथ भी बेहतर तालबेल बना रहेगा लेकिन आफिस में माहौल मेला जुला रहेगा आपकी किसी सहकर्मी के साथ अनबन की इस्तिती बन सकती है आपको अपनी माता के स्वास्ता का ध्यान रखना चाहिए आज ये पारिवारिक समस्याओं का समाधान मिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नमबर है नाई पुब बराशिवालों आज आपका दिन फेवरेबल रहेगा आप खुद को एनरजेटिक महसूस करेंगे साथ ही आपके परिवार में सुक्षांती बनी रहेगी आपको आनंद की अनभूती होगी आपके किसी खास्वेक्ति से मुलाकात हो सकती है आप किसी खास विशाय पर उनसे बाच्चित भी कर सकते है आप बच्चों को कहीं कुमाने ले जाएंगे आज कामकाच किस सिल्सले में थोड़ा बिजी रह सकते है अधिकारी वर्गा आपसे पसंद होंगे परिवार का माहौल खुशनुमा बना रहेगा आज के लिए आपका लकी कलर है औरेंज जो लकी नमबर है आठ मीन राशेवालों आज आपका दिन अच्छा रहेगा आपके अच्छे विवखार से आसपास के लोग खुश रहेगे साथ ही आपके अच्छी चवई निकर कर लोगों के सामने आएगी समाज में आपको उचित आदर सम्मान मिल सकता है आफिस का काम समय पर पूरा होगा किसी दोस्त की मदद से आपके कुछ निजी काम पूरे होगे आपको आठिक रूप से भी लापकी प्राप्ति होगी कुछ मामलों में आपको अधिकारियों से मदद मिलेगी दोस्तों से संबन मदबूत होंगे आज के लिए आपका लकी कलर है मैं जेंटा और लकी नमबर है चार और अब बात उनकी जिनका जनम दिल है जिनका जनम दिल है वो आज किसी दोस्त को मीठा खिलाएं और जिनकी आज मरीज अनिवरसरी है वो आज घर के गेट को सनिटाइज करें तो साल भर सुख और सुभागे बढ़ता ही रहेगा और आईए ब चलते हैं अंकों की रहा समय दुनिया में मूलांक एक वालों आपके लिए आज का दिन बेहतीन रहेगा साथी आथिक तोर पर आपके लिए लाब कारी रहेगा मूलांक दो बाहर का खाना जैसे जंग फूड इत्याद से परहेच करें आपके सेहर बेहतर बनेगी मूलांक तीन आज आपका मन किसी धाल में किस तलके दर्शन करने को करेगा शाम को परिवार के साथ दर्शन करने जाएंगे मूलांग चार अपने पार्टनर को कोई कीमती उपहार देकर आप वाई वाही के जीवन में खुशियों की मिठास घो लेंगे मूलांग पांच आज जीवन साथी के साथ आनंद दायक पल बिटाने के काफी मौके आपको मिलेंगे मूलांग चे अपने काम और पारिवारिक जीवन के बीच सामनजस से स्थाफित करने की कोशिश करिए मूलांग साथ आज आप उच्छा धिकारियों से तालमेल बना कर चलें तो आपको अच्छालाब मिलेगा मूलांग आठ आज आपके पैसों का रोटिशन बराबर रहेगा जिससे आपकी आर्थिक इस्थिती बेहतर होगी मूलांग नौ आज किसी ऐसी जगे पैसा निवेश कर सकते हैं जिसका फाइदा भविश्य में आपको मिलेगा और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे स्टडी रूम में स्टडी टेबल रखने के बारे में वास्तुशास्त्र के अनुसार स्टडी रूम के साथ साथ study table के लिए भी सहीधिशा का निधार करना आवश्यक chicken कि चो कि study table को सहीधिशा में रखने से बच्यक की और कि ह्रुएड़ा की श्क्ति वहती है साथी पढ़ाई में उसकी रुची भष्ति है study table को रखने के लिए सहीधिशा का निधार उसकी धातु या किस चीज़ की बनी है इस आधर पर किया जाता है अगर study table लकड़ी की है तो उसे रखने के लिए पूरुव दिशा या अगने कौन यानि दक्षल पूरुव दिशा का चुनाओ करना चाहिए लेकिन अगर study table लकड़ी के अलावा किसी अन्य धातू की है लोहयाद की है या अल्मूनियम की है तो उसके लिए पश्चम दिशा का वायव कौन यानि उत्तर पश्चम दिशा का चुनाओ करना ठीक होता है इस प्रकार अलग-अलग धातू के नुसार दिशा का चुनाओ करके study table लखने और उस दिशा में पढ़ाई करने से positive results मिलते हैं और अब आज के दिन की सबसे विशेश बात आज आश्विन कृष्ण पक्षी की दश्मी तिथी और शनिवार का दिन है दश्मी तिथी आज पूरा दिन पूरी रात पार करके कल सुवार चार बच कर पढ़ना मिनट तक रहेगी जिनका स्वर्गवास किसी भी महीने के कृष्ण या शुकल पक्ष की दश्मी तिथी को हुआ हो उनका शाध आज के दिन किया जाएगा दश्मी तिथी का शाध करते वाले विक्ति को कभी लक्ष्मी की कमी नहीं होती अगर आपके घर में किसी पूर्वज का स्वर्गवास दश्मी तिथी को हुआ हो तो आज के दिन उसके निमित शाध कारे करके आप जीवन में धन संपत्तिगी प्राप्ति कर सकते हैं तो ये थी चर्चा दश्मी शाध की और अब बात करते हैं आज के योग और नक्षत्र की आज सुर्योदे से शाम चार बच कर पचीस मनेट तक इस्तिर योग रहेगा गुरु और शनिवार को अगर चतुर्थी, अश्टमी, नौमी, त्रेवदशी या चतुर्दशी तिति के साथ करते का आज दरा, आशलेखा, उत्तरा, फालगुनी, स्वाती, जेश्ठा, उत्तरा, शढ़ा, शर्विखा या रिवती नक्षत्र का साय योग बन रहा हो तो स्थिर योग बनता है, ये योग रोग आजी से छोटकारा पाने के लिए बड़ा ही शुब होता है, साथी आज शाम चार बच कर पचीस मनट तक आज़ा नक्षत्र रहेगा, आज़ा का अर्थ है नमी, आज़ा नक्षत्र का प्रतिचन आसू की बूंद को माना जाता है, श करेंगे आज के नक्षत्र शाध की, दश्मी शाध के साथ ही आज आर्दा नक्षत्र भी है, गरूर पुरान के अनुसार कृतिका, रुहनी, मिलक्षया नक्षत्र की तरह ही विशेश लाग पाने के लिए अपने पूर्वच की स्वरगवास्तिति के अलावा, आज आर्दा नक्षत्र में भी शाद्र कर सकते हैं आदर नक्षत्र का संबन्द शीशम के पेल से है और जिस भी विशेश नक्षत्रक पे शाद्र करने का महत्तु है उस दिन उस नक्षत्र से संबन्द पेल पौधों के उपासना करने का भी बड़ा महत्तु है अतहा आज के दिन आदर नक तो ये थी चर्चा आज के नक्षा तरशादे की और अब बात करेंगे आज पढ़ने वाली भद्रा की आज शाब चारवचकर अठरा में से शुरू होकर बोर चारवचकर पंदा मिनिट तक भद्रा रहेगी आज चंदर्मा मेथन राशी में है लिहाज आज स्वर्ग लोग की भद्रा है और स्वर्ग लोग की भद्रा का प्रथ्वी लोग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता इस समय शुब काम किये जा सकते हैं भद्रा जिस किसी भी लोग में इस्तित होती है केवल वही मूल रूत से प्रभावी रहती है स्वर्ग लोग की भद्रा प्रथ्वी पर शुक्फल देती है तो ये थी चर्चा भद्रा की और आई ये चर्चा शुरू करते हैं आज के दिन के जाने वाले उपायों के बारे में एक महतुपूर बात बता दूँ कि आज की ग्रहनक्षत इस्थित के अमसार सभी लोग ये उपाय करके लाब उठा सकते हैं अगर आप बिजनस में अपनी आथिक इस्थित को स्थिर बनाया रखना चाहते हैं तो आज आफिस में तुलसी का पौधा लगाईए और उसकी देख भाल करिए अगर आप किसी विशेश कारे में अपनी सफलता को स्थाई रूप में देखना चाहते हैं तो आज के दिन आपको श्री विश्व भगवान की विधिपूरग पूजा करके उनके इस मंत्र का 108 बार जब करना चाहिए मंत्र है ओम नमो भगवते नारायनाये अगर आप भविश्य में किसी वी परकार की गंभी वीमारी से अपने परिवार को बचाया रखना चाहते हैं तो आज एस तिरियोग में आप महामत तुंजाय यंद्र की इस्थाफना कीजिए अगर आप अपने दांपते संबंधों में प्यार को जो ही बनाया रखना चाहते हैं तो आज शी विश्व को केसर चलाएं साथ ही उनके आगे घी का दीपंचने अगर आप रोग आदी के भाई से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आज आपको त्रेमबक मंत्र का कम से कम 108 बात जब करना चाहिए मंत्र है ओम त्रेमबक म्यजामहे सुगंधिन पुष्टे वर्धनम और वारुक मेव बन्नान मत्तूर मुक्षी अमामरतात अगर आप अपने अच्छी सेहत को वरकरार रखना चाहते हैं तो आज आपको शी विश्व का ध्यान करते हूँ तुलसी के पांच पत्ते का सिवन करना चाहिए और ध्यान रहे कि तुलसी के पत्तों को चबाना नहीं चाहिए उन्हें को पानी के साथ निगल लेना चाहिए अगर आपको बोलने में किसी प्रकार की परिशानी मैसूस होती है या आप दूसरों के सामने अपने बात पूरे कॉन्फिडेंस के साथ नहीं रख पाते हैं तो आज आपको मंदिर में हरे साबुत मूं का दान करना चाहिए साथ ही सिद्ध किया हुआ बुधियत धारन करना चाहिए अगर आपको कमर संबंधी कोई परिशानी रहती है या आप कमर दर्थ से परिशान रहते हैं तो आज इस्थिर योग में विधारा की जड़का छोटा सा टुकड़ा लेकर उसे ताबीज में डाल कर अपने कमर पर बांद ले अगर कमर में नहीं बांद सकते हैं तो अपने गले में पहन ले अगर आपको आँखों से जुली कोई समस्या रहती है तो आज इस्थिर योग में आपको आज देश दूर्थ का पाट करना चाहिए साथी अपने इश्थ देव को पुलाम करके उन्हें पुष्प अर्पिट करने चाहिए अगर आप अपने घर की सुक समर्दी को हमेशा बनाए रखना चाहते हैं तो आज आपको सुबह इस्थनान के बाद साफ सुत्रे कपड़े पहन कर तूची के पौधें की पूजा करनी चाहिए और उसमें घी का दीपक जलाना चाहिए अगर आपको दांतों संबंधी कोई परिशानी रहती है आपके दांतों में दर्द रहता है तो आज आपको केतू संबंधी उपाय करना चाहिए आज आपको केतू के मंतर का 108 बार जब करना चाहिए मंतर है ओव स्रांग स्रींग स्रांग सह के तवे नमा मंतर जब के साथ ही आज आपको केतू यंतर के स्थापना भी करनी चाहिए आप चाहें तो धातू पर बना यंतर ले सकते हैं या फिर स्वेम भोज पत्र पर अनार की कलम दोरा अश्टगंद से या ये भी संभव नहों तो सफेद कागज पर लाल पिन से यंतर बना सकते हैं यंतर की फोटो हम आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं आपको ऐसा ही यंतर बनाना है इस प्रकार धातू या खुद से बना हुआ यंतर लेकर उसकी पूजा करें और उस पर मंतर का जब करें उसके बाद उस यंतर को अपने घर में के मंदर में किसी सुरक्षित इस्थान पर रखना चाहिए आज ऐसा करने से आपको रहत मिलेगी अगर आप अपने कारियों में इस ठिर्टा बनाया रखना चाहते हैं तो आज आपको इक पीबल कपता लेकर उसे अच्छे से साफ करके उस पर रोली से श्री लिखना चाहिए और लिखने के बाद उस पीबल के पत्ते को शीविश्व मंदिर में चाहिए श्रींग श्री के उपर अंकी बिंदी भी लगाए श्रींग आज ऐसा करने से आपके कारियों में इस ठिर्टा बनी रहेगी तो ये सारी चर्चा थी आज दश्मिती थी आदानक शक्र शाध्ध और इस तरी योग के बारे में उमीद है कि आप इस चर्चा का पूरा पूरा फाइदा उठाएंगे और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भोष्च के बारे में और ABCD ही क्यो नाम का पहला अक्षर ही क्यों क्योंकि आज के जमाने में दोस्तों दुश्मन सबकी गत्विद्यों पर आपकी नजर होना चरूरी है आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्तों को आज कोई अच्छी अपरचुंटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी नमात ले किसका दिन आज कैसा है नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा तो जिनके नाम का पहला अक्षर है आफिस में जूनियर का सही होग मिलेगा जिससे आपका प्रोजेक्ट पूरा होगा बी किसी पुरानी बात को लेकर चिंता बढ़ सकती है और कामकाजा दिखो सकता है सी आज का दिन अच्छा रहेगा आपको को अच्छी खबर सुनने को मिलेगी डी संचार साथनों से आपको फायदा होगा ज्यादा तर चीजें बहुत आसानी से सुलस्टी जाएंगी आपके लिए आज का दिन खास रहेगा कुछ नए अनुभव ही आपको मिलेंगे फ पैसों के मामले में उन्नतिके नए रास्ते खुलेंगे अचानक धनला भी होगा जी किसी काम में आप ज़्यादा मिहनत कर सकते हैं जिससे आप थोड़ा परिशान हो सकते हैं एच अपनी चीजों का ध्यार रखने की ज़रुत है नहीं तो उनको खोने की संभावना बन सकती है आई आपके अंदर कुछ बदलाव हो सकते हैं जिससे आपका करियर बहतर बनेगा जी किसी पुराने मित्र से मुलाकात होगी उसके साथ खूब सारी बाते करेंगे के सुचे हुए सभी काम पूरे होंगे बिजनस में पैसा लगाना आपके लिए फायदे मन्द रहेगा एं चातर आज ग्रूप स्टडी करेंगे तो आपके सब्जक्ट में आ रही परिशानियों का हल बिलेगा एं बिल्डर्स के लिए आज का दिन बहतर रहेगा अचानक से आपको अच्छा मुनाफ़ा होगा एं विवाहितों के लिए आज का दिन खुश्णुमा रहेगा आपके रिष्टों में मधूरता बढ़ेगी ओ जिस अच्छे मौके का आपको इंतजात था वो अच्छा मौका आज आपके सामने आएगा पी बिजनिस की प्लानिंग को लेकर कुलवड़ा फैसला कर सकते हैं ये फैसला आपके लिए बहत्रीन रहेगा चिव संतान की और से खुश्खबरी मिल सकती है घर का बातावाना खुश्रुमा बना रहेगा आर दफ्तर में कोई उल्जा हुआ मामला सुलश सकता है जिससे आपकी टेंशन दूर होगी एस मन में वैचारिक उथल पुथल हो सकती है इधर उथर के विचार भी आ सकते है टी काम अधिक होने से तनाव बढ़ सकता है शाम को बच्चों के साथ समय बिताने पर रहत महसूस करेंगी यू कोई भी काम आप चल्दबाजी में न करें नहीं तो वाप काम आपका बिगर सकता है वी वित्तिय मामलों में आप समझदारी से काम ले यह आपके लिए अच्छा रहेगा डेबलू बिजनिस में कोई नई पर योजना लागू करना चाह रहे है तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा एक्स पाइसों से जुड़े बड़े फैसले सो समझ का लेना चाहिए यह आपके लिए अच्छा रहेगा वाई कामकाश के मामले में चीज़ें अपने आप सुलस्ट जाएंगी साथ ही आगे बढ़ने के मोगे मिलेगी जेड स्टूडेंस के लिए दिन पढ़िया रहेगा आपका मन पढ़ाई में पहले से जाता लगेगा और अब बात आज के तीर्ट की बढ़ा महत्तो माना जाता है इस स्थान के बारे में दो कथाएं पर चले थे पहली के अनुसार जब रिष्यों ने ब्रह्माजी से सबसे उपिवत भूमी के बारे में पूछा तब ब्रह्माजी ने एक चक्र को उनके साथ भेजा और का आज जिस स्थान पर ये चक्र भूमी में समा जाए वही भूमी तब के लिए सबसे शुद्ध होगी वही दूसी कथा के अनुसार इस स्थान पर बजए सरोवर में भगवान विष्यों का सुदर्शन चक्र सरोवर में समा गया था इनी दो कथाओं के अनुसार ही इस स्थान को चक्र तीर्थ और इस सरोवर को चक्र सरोवर कहा जाता है लोग दूर दूर से यहां अपने पितरों का श्राद्ध और तर्पन करने आते ही तो आप ही कीजी इस पवित चक्र तीर्थ के दर्शन और अब बात सामुद्रिक शास्तर की सामुद्रिक शास्तर में आज हम बात करेंगे गुलाबी रंग के गाल वाले लोगों के बारे में जिन लोगों के गालों का रंग गुलाबी होता है सामुद्रिक शास्तर के अंसार उनका सोफ़ाव कैसा होगा आज इसी पर चर्चा करेंगे ऐसे रंगवाले लोग संतुलित मांसिक्ता के होते हैं ये अपने आपको परिस्थित के अनुसार ढालना अच्छी तरह से जानते हैं और अपने प्रतेक काम को नए तरीके से नए नए तरीके से वो पूरी जोजना के साथ करने में इन्हें बहुत आनन मिलता है ये लोग अपने सभी फैसले सोथ बहुती सोथ समझ कर करते हैं ऐसे लोग अपने जीवन में कई उचाईयों को छूते हैं जिससे समाज में इनका बहुत नाम होता है धायरेवान होने के साथ साथ ये लोग परकति प्रेमी भी होते हैं इन्हें प्राक्तिक चीजें खुला आस्मान, पेर पौधे और जानवरों आज से बहुत लगा होता है दूसरों के मदद करना इनका सुभा होता है किसी को मुसीबत में देखकर ये लोग अपने आपको रोक ही नहीं पाते इसलिए तुरन मदद के लिए निकल पड़ती है और अब बात अवाइड आदी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है आज 12 सितंबर को शुद्ध आश्वन कष्णपक्ष की दश्मी तिति है दश्मी तिति में कलंबी के शाक का सेवन नहीं करना चाहिए कलंबी एक पत्तेदार सबजी है जो कि पानी के सोर्स के पास उखती है दश्मी तिति आज भोर चार बच कर पंदा मिनट तक रहेगी उसके बाद 11 तिति लग जाएगी जो कि कल राद 3 बच कर 17 मिनट तक रहेगी 11 तिति में शिंबी यानि सेम की सबजी का सेवन निशिद है इसका सेवन करना आपके संतान के लिए हानिका रख हो सकता है अतहां आज भोर चार बच कर पंदा मिन तक आपको कलंबी के शाक का सेवन करने से बचना चाहिए जबकि उसके बाद कल रात तीं सत्ता तक आपको शिम्भी यानि कि सेम की सब्जी का सेवन अवाइट करना चाहिए इस तरहें तिथी का समय जानकर आप अपने खाने का शेडूर बना सकते हैं बाकि आप कुछ भी खाईए पीजिए मौच कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कि कल की शुक्तिशा क्या है कल मौर्नी वॉक करते समय अपना मूँ किस दिशा में रखें कि आपको चीज सेहत मिले घर पर पूजा करते समय खाना काते समय प्रानायाम करते समय योग करते समय फोन पर बात करते समय ऑनलाइन कुछ खरीदते समय या कोई एंगरिमेंट करते समय कल आपका मूँ किस दिशा में होना चाहिए कि आप मैक्सिमम फाइदा ले सके आपको घर में परिवार में पूरा यश मिले भरपूर सम्मान मिले तो कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है पष्चिम और उत्र और अब सवधान कोरोना ओम शिंग है धिरनकाश्ट बढ़ाने तरिवोन व्या पकाए करेमे विश्च विशान को लोन मूलना ए इस्तंभोत भौाए समस्त दोशान हर हर भीषर भीषर पचपचः हनान कम आय कम पए मत मत रीं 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 सुख और अब वक्त है आज के टिप आफ दिडे का आज बालों में छोड़ा देल लगाएं सारे दिन आपको खुशिया ही खुशिया हासिल होती रहेंगी और अपना राश फल जानने के लिए लॉग आउन करें www.indiatv.in और मुझसे विक्तियस संपर करने के लिए फोन करें 0124-472-1000 और 997-100-226 भविश शवानी में फिलहाल इतना ही नमस्कार